बॉलिवुड इंडास्ट्री के बिग बी अमिताब बच्चन एक आक्टर, डिरेक्टर, प्रोड्यूजर, म्यूजिक कंपोजर और टेलिविजिन होस्ट हैं। उनका जनम 11 ओक्टोबर 1942 को एलहबाद में हुआ था। लोग आते हैं, लोग जाते हैं, हम यही पेखड़े रहे जाते हैं, सारी दुनिया का बोज हम उढ़ाते हैं। फिल्म साथ हिंदुस्तानी से अमिताब बच्चन साहिब ने अपनी आक्टिंग की शुरुवात की थी। 1971 में आई फिल्म आनंद में, अमिताब जी ने राजिश खन्ना के साथ आक्टिंग की और उसी फिल्म के लिए उन्हें अपना फिर्स्ट फिल्म फेर अवार्ड मिला था। 1973 के फिल्म जन्जीर से अमिताब बच्चन को पहचान मिली और उसी फिल्म से उनको अंग्री यंग मैन किताब मिला है। अमिताब जी के फिल्म करियर में कहीं सारे मुवीज हैं। 1971 से लेकर आज तक कहीं सारे फिल्म ब्लॉकबस्टर हिट्स हैं। जिन में से कुछ हैं अमर, अकबर, आंथनी, गैंबलर, याराना, दीवार, शोले, डॉन, नमक हलाल, कूली, लावारिस, अगनीपत, हम, मोहबते, कभी खुशी, कभी गम, पा, पिंक और पीकू। अमिता बच्चन को उनकी जबरतस्ट आक्टिंग के लिए कहीं सारे अवार्द्स मिल चुके हैं। उनमें से चार प्रस्टिजियस नाशनल अवार्द्स और भारत सरकार के तरफ से उनको पद्मश्री और पद्मभूशन पुरसकार से भी सम्मानित किया गया है। ए रूख तेरा सोणा सोणा सोण तेरी पायल चन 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 ऐसे चन के करते सब को घायल कह रहां आखों का का जल रिष्क में जीना मरना। बॉलिवुड में अमिता बच्चन और जया बच्चन की शादी शुदा जिन्दकी एक मिशाल की तरह है। थर्ड जून 1973 को ये दोनों ने शादी किये। उनके आने वाले फिल्म थग्स ओफ हिंदुस्तान के ट्रेलर को लोकों ने काफी पसंद किया है। और हम उम्मीद करते हैं कि ये फिल्म भी बड़ी हिट साबित होगी। आज हम इस सूपर तालेंटेड बिग बी को विश्च करते हैं और वेरी वेरी हैपी बर्दे।